हर दिन पावन में आज हम समरन करेंगे समाथ सेवी रानी रास्मनी को कौलकत्ता के दक्षिनेश्वर मंदिर और उसके पुजारी श्री रामकृष्ण परमहंस का नाम प्रसिद है पर वह मंदिर बनवाने वाली रानी रास्मनी को लोग कम ही जानते हैं रानी का जन्म बंगाल के 24 परगना जिले में गंगा के तटपर बसे ग्राम कोना में हुआ था उनके पिता श्री हरे कृष्ण दास एक साधारन किसान थे परिवार का खर्ट चलाने के लिए वे खेती के साथ ही जमिदार के पास कुछ काम भी करते थे उसकी चर्चा से रास्मनी को भी प्रशासनिक कामों की जानकारी होने लगी रात में उनके पिता लोगों को रामायन भागवत आदी सुनाते थे इससे रास्मनी को भी निर्धनों की सेवा में आनंद मिलने लगा रास्मनी जब बहुत छोटी थी तभी उनकी मा का निधन हो गया ऐसे में उनका पालन उनकी बुवा ने किया ततकालीन प्रथा के अनुसार उनकी ग्यारा वर्ष की अवस्था में उनका विवाह बंगाल के बड़े जमिदार प्रितम बाबू के पुत्र रामचंदर दास से हो गया ऐसे घर में आकर भी रास्मनी को अहंकार नहीं हुआ 1823 की भ्यंकर बार के समय उन्होंने कई अनक्षेत्र खोले और आश्रियस थल बनवाई इससे उन्हें खूब ख्याती मिली और लोग उन्हें रानी कहने लगी अगर आपने अभी तक हमारे चानल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया इसे सब्सक्राइब अवश्य कर ले जिससे की आपको प्रति दिन इसी प्रकार की अच्छी जानकारी मिलती रहे विवहा के कुछ वर्ष बाद उनके पती का निधन हो गया तब तक वे चार बेटियों की मा बन चुकी थी पर उनके कोई पुत्र नहीं था अब सारी संपत्ती की देखभाल का जिम्मा उन पर ही आ गया उन्होंने अपने दामाद मतुरानात के साथ मिलकर सब काम संभाला सू विवस्था के कारण उनकी आये काफी बढ़ गई सभी पर्वों पर रानी गरीबों की खुले हाथ से सहायता करती थी उन्होंने जनता की सुविधा के लिए गंगा तट पर कई घाट और सडकें तथा भगवान जगनाच जी के लिए सवा लाख रुपए खर्च कर चांदी का रत्वी बनवाया रानी का ब्रिटिश समराज्य से कई बार टकराव हुआ एक बार अंग्रेजों ने दुरगा पूजा उत्सव के ढोलनगाडों के लिए उन पर मुकदमा कर दिया इसमें रानी को जुर्माना देना पड़ा पर फिर रानी ने वह पूरा रास्ता ही खरीद लिया और वहां अंग्रेजों का आवागमन बंद करा दिया एक बार शासन ने मचली पकड़ने पर कर लगा दिया रानी ने मच्छवारों का कष्ट जानकर वह सारा तट खरीद लिया इस से अंग्रेजों के बड़े जहाजों को वहां से निकलने में परिशानी होने लगी इस बार भी शासन को जुक कर मच्छवारों से सप्रतिवंध हटाने पड़े एक बार रानी को स्वप्न में काली माता ने भावतारीनी के रूप में दर्शन दिये इस पर रानी ने हुगली नदी के पास उनका भाव मंदिर बनवाया कहते हैं कि मूर्ती आने के बाद एक बक्से में रखी थी तब दक मंदिर अधूरा था एक बार रानी को स्वप्न में मा दुर्गा ने कहा कि बक्से में मेरा दम घुट रहा है मुझे जल्दी बहा निकालो रानी ने सुबह देखा तो प्रतिमा पसीने से लत्पत थी इस पर रानी ने मंदिर का निर्मान तेज कर दिया और 31 मई 1855 को मंदिर में मा दुर्गा की प्रतिमा की प्राण प्रतिष्ठा हो गई इस मंदिर में मुख्य पुजारी रामकुमार चटर जी थे वृद्ध होने पर उन्होंने अपने चोटे भाई गदाधर को वहां बुला लिया यही गदाधर श्री रामकृष्ण परमहंस के नाम से प्रसिद्ध हुए परमहंस जी सिद्ध पुरुष्ठ थे एक बार उन्होंने पुजा करती हुई रानी को यह कहकर चांटा मार दिया कि मा के सामने बैठकर अपनी जमिदारी का हिसाब मत कर रानी अपनी गलती समझ कर चुप रही रानी ने अपनी संपत्ती का प्रवंद ऐसे किया कि जिसके उसके द्वारा संचालित मंदिर तथा अन्य सेवा कारेों में भविश्य में भी कोई व्यवधान ना पड़े आंत समय निकट आने पर उन्होंने अपने करमचारियों से गंगा घाट पर प्रकाश करने को कहा इस जगमक प्रकाश के बीच उन्निस वरवरी 1861 को देश, धर्म और समाच से भी रानी रासमनी का निधन हो गया दक्षिनिश्वर मंदिर के मुख्य द्वार पर लगी प्रतिमा उनके कारेों को सदा याद दिलाती रहती है भारत माता की जै